एक और केंद्र सरकार जहां सभी का साथ सभी का विश्वास हासिल करने का प्रयास कर रही है, वहीं उत्तर प्रदेश के अलीगढ़ में एक बेहद चौंकाने वाला मामला सामने आया है, जहां की रहने वाली एक मुस्लिम महिला को BJP ज्वाइन करना इतना भारी पड़ गया कि उसके मकान मालिक ने उसे घर से बेदखल कर दिया। हालांकि पीड़िता ने अपने साथ घटित हुए इस पूरे मामले की शिकायत पुलिस में दर्ज करा दी है, जिसके बाद पुलिस इस जांच पड़ताल में जुट गई है। जानकारी के मुताबिक महिला ने पुलिस में दी शिकायत में बताया कि मैं कल भाजपा में शामिल हुई। जब मेरे मकान मालिक को पता चला तो उसने मेरे साथ दुर्व्यवहार किया और मुझे तुरंत मकान खाली करने के लिए कह दिया। वहीं इस पूरे मामले पर अलीगढ़ एसएसपी आकाश कुल्हरी ने कहा कि प्रथम दृष्टया मामले में ऐसा लग रहा है कि मकान मालिक की मां ने शिकायतकर्ता गुलिस्ताना से बिजली बिल के लिए 4000 रुपए मांगे। इसी बीच उनका गुलिस्ताना से राजनीतिक पार्टी में शामिल होने के चलते विवाद होने लगा, जिसके बाद एसएसपी ने कहा कि संबंधित धाराओं में मामला दर्ज कर जांच शुरू कर दी गई है। News desk, storyhowhindi.com। हमें सब्सक्राइब करना ना भूलें और नोटिफिकेशंस के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं।